Desi agro में आपका स्वागत है। ये सामने आप जो खेत देख रहे हैं, ये गेहूं का खेत है। ये फॉरेन कंट्री में इस तरीके से बुआई की जाती है। काफ़ी बड़ा एरिया होता है, यहाँ पे आप देख सकते हैं काफ़ी बड़े एरिया में इसको लगाया गया है। जनरली हमारे यहाँ इतने बड़े स्तर पे फार्मिंग नहीं होती, मतलब इतने बड़े बड़े एरिया खाली नहीं मिलते। मेड़ होती है, ज़्यादा से ज़्यादा दस बीघा पंद्रह बीघा का हो सकता है, बट यहाँ देख सकते हैं काफ़ी बड़ा एरिया है। इस वीडियो में मैं आपको ये दिखा रहा हूँ कि हमारे इंडिया में जैसे छोटे छोटे हार्वेस्टर यूज़ में लिए जाते हैं, यहाँ पे इन सबको काटने के लिए, इनकी हार्वेस्टिंग करने के लिए जो हार्वेस्टर वगैरह यूज़ किए जाते हैं वो काफ़ी बड़े होते हैं। जैसा अभी इस वीडियो में आप देख सकते हैं, मैं आपको अभी दिखाता हूँ। ये सामने आप एक new holland का हार्वेस्टर देख रहे हैं, जो काफ़ी बड़ा हार्वेस्टर है और काफ़ी बेहतरीन तरीके से कटाई कर रहा है। जैसे हमारे यहाँ कुछ नीचे छूट जाता है, बट इस जो मशीन अभी चल रही है, जिसको आप अभी देख रहे हैं, ये इतना सही कटाई कर रही है कि इसके कटिंग के बाद ये पीछे पीछे जो भी स्ट्रॉ निकलता है उसका वो बहुत अच्छे से काट देती है। तो मतलब खेत में से जो वेस्टेज होता है उसको हटाने के लिए हम मशीन वगैरह यूज़ करते हैं। यहाँ देख सकते हैं कि पूरी तरह उसको इसने काट दिया, जिससे जोताई वगैरह करने में भी आसानी रहती है नेक्स्ट सीज़न के लिए। और एक सबसे अच्छी चीज़ है कि मशीन के साथ में ट्रैक्टर भी चलता है। जैसे आप कटाई कर रहे हैं और तुरंत ही आपने अपना अनाज अपनी ट्राली में निकाल लिया। ये एक बेहतरीन चीज़ है। और यहाँ के ट्रैक्टर वगैरह भी आप देख सकते हैं जो फुल्ली एसी लोडेड हैं, और जेसीबी लाइक जेसीबी की तरह हमारे यहाँ जनरली ऐसे ट्रैक्टर नहीं होते। और जैसे इनका एक ट्रैक्टर एक ट्राली लोड हो जाती है, फिर ये दूसरी ट्राली लगा देते हैं। सब सब कुछ खेत में ही होता है। तो आशा करता हूँ वीडियो आप लोगों को पसंद आई होगी। वीडियो वॉच करने के लिए धन्यवाद। लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करें desi agro. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।